Hello friends, Vinod this side from Estate Drive. दोस्तों, आज हम जिस प्रोजेक्ट में आपको लेके आए हैं, बेसिकली ये हमारा 2 BHK apartment है। लोकेशंस की बात करूं तो हम Zirakpur में हैं। Zirakpur में अब आपने एक बड़ी फेमस रोड है जो कि इंडियन एयरफोर्स को जाती है, जिसका नाम है high ground road. High ground road से एडजॉइनिंग हमारा ये प्रोजेक्ट है। टोटल अगर मैं इस फ्लैट की बात करूं तो 384 फ्लैट्स हैं यहाँ पे, जिसके अंदर की आपका S+3 का कॉन्सेप्ट है, जिसमें कि स्टिल्ट में आपको मार्क पार्किंग मिलती है, प्लस फर्स्ट सेकंड थर्ड 3 फ्लोर है। और इस प्रोजेक्ट की और मैं आपको लोकेशंस बताता हूँ। ये एक 100 फीट की रोड है जो कि आपकी Zirakpur से सीधा कनेक्ट करेगी I block. तो ये प्रोजेक्ट उसके भी साथ है। तो फ्यूचर में जब ये रोड कनेक्ट करेगी एरो सिटी को, I block को, तो आपकी डायरेक्ट एंट्री सड़क से थ्रू एयरपोर्ट रोड आपकी हो जाती है। सो फ्लैट पे आते हैं। ये हमारा 2 BHK flat है, जिसमें कि ड्राइंग डाइनिंग, 2 बाथरूम है, वॉशरूम्स है और 2 बेडरूम है। So let's started the flat. Enter करते हो ये हमारा गेट है, सॉरी डोर है हमारा, ये वुडन डोर है, ये आपको एज it is मिलेगा। इसके बाद जैसे आप एंटर करते हो ये हमारा फर्स्ट ड्राइंग रूम आ जाता है। आप देख सकते हो कि अभी भी हमने यहाँ पे टेंटेटिव 5 सीटर की सोफ़ा जो हमने लगाया हुआ है विद टेबल है। यहाँ पे हमारा एक टीवी पैनल के लिए हमने एक वो दिया हुआ है। उसके बाद भी काफ़ी खुला फ्लैट है। दोस्तों, इस फ्लैट के अंदर मैं एक चीज़ और बताऊं कि ये आपको मिलेगा रॉ का कंसेप्ट है कि जैसे ये आप वॉलपेपर देख रहे हो, वॉल सीलिंग देख रहे हो, ये आपको नहीं मिलेगी। तो इसके लिए आपको ये सारी चीज़ें खुद करनी पड़ेगी। सो हम ड्राइंग रूम में थे। ड्राइंग रूम के साथ UPPC की विंडोज़ हैं यहाँ पे, जो कि साउंड प्रूफ है, टफन ग्लास है। और इस विंडो के साथ ही आप देखें ये हमारी फर्स्ट बालकोनी है। ये फर्स्ट बालकोनी है और यहाँ से आप फ्लैट पे नज़र मार सकते हो, एंड तक हमारे फ्लैट जा रहे हैं। सो वापस चलते हैं फ्लैट के अंदर। तो ये ड्राइंग रूम आ गया। ड्राइंग रूम के साथ ही हमने यहाँ पे एक डाइनिंग दिया हुआ है। आप देख सकते हो अभी हमारे पास टोटल 8 लोगों की सिटिंग का अरेंजमेंट है और बड़ा अच्छा लग रहा है। ये आपका ड्राइंग डाइनिंग, मेरे इसी के राइट हैंड साइड किचन आ जाता है। मैं किचन भी आपको दिखाता हूँ। किचन में आप देख सकते हो कि जैसे आप ये देख रहे हो आपका पत्थर लगा हुआ है, इसमें स्टोरेज दी हुई है।
उसके बाद ये भी स्टोरेज है आपकी, और ये आपके सिंक है जो कि साउंड प्रूफ है। और यहाँ से भी एक छोटी सी बालकोनी के एंट्रेंस आपको यहाँ दी हुई है। तो यहाँ पे भी आप अपना अगर जैसे वेट एरिया बनाना है तो यहाँ पे भी आप कुछ लगा सकते हो। हमने सैनिटरी का इसमें जो है आपको प्रोविज़न दिया हुआ है, पानी का प्रोविज़न यहाँ पे है। और यहाँ पे ये आपकी गैस लाइन की पाइप है जो कि यहाँ से सिलेंडर आप यहाँ रखोगे, इंटरनली भी अंदर जाएगी और वहाँ जाके आपका कनेक्शन है। तो ये हमारा किचन हो गया। किचन के साथ ही ड्राइंग डाइनिंग के साथ ही फर्स्ट हमारा वॉशरूम है जो कि बेसिकली दोनों से कनेक्टेड है। ये जो है ये दोनों से कनेक्टेड रहेगा वॉशरूम। अभी थोड़ा सा इसमें लाइट का इशू है इसलिए अंधेरा सा है, बट इसमें आप जो फिटिंग देख रहे हो सारी आपको जैगुआर की मिलेगी। जो भी आप सैनिटरी देख रहे हो सारी आपको जैगुआर की मिलेगी इस फ्लैट के अंदर। और इसका ही ये यहाँ से फर्स्ट वॉशरूम आ गया जो कि हमारा गेस्ट वॉशरूम भी आप कह सकते हो, और ये हमारे फर्स्ट बेडरूम से भी कनेक्टेड रहते हैं। ये आ गया हमारा फर्स्ट बेडरूम, और इसका भी कनेक्शन वो उस वॉशरूम का कनेक्शन इस बेडरूम के साथ भी है। ये हमारा 11.25 बाई 11 का आप कह सकते हो रूम है, जिसके अंदर आपको एक कबर्ड जो आप देख सकते हो, यहाँ पे आप कबर्ड लगा सकते हैं। बट इस फ्लैट में क्या है कि इसमें जो आप कबर्ड भी देख रहे हो ये सिर्फ आपको स्पेस मिलेगी, कबर्ड आपको खुद बनाने पड़ेंगे इसके अंदर। सो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको सारी चीज़ें क्लैरिटी से बताऊँ। और इसके साथ ही ये हमारा एक यहाँ से पीछे बालकोनी है, उसका एक्सेस है, यहाँ से आप देख सकते हो। ये भी आपका साउंड प्रूफ है। और इसमें ना बेसिकली मैश डोर नहीं है, बट मैश डोर का चैनल है। कल को अगर, क्योंकि ऑब्वियसली बात है आगे जाके आपको वो लगाना पड़ता है ताकि मच्छर मक्खी अंदर ना आए, तो आपके लिए यहाँ पे चैनल दिया हुआ है, तो आप फ्यूचर में अपना मैश डोर यहाँ पे लगा सकते हैं। So let's move on to our second bedroom. ये हमारा सेकंड बेडरूम आ गया। ऑलमोस्ट इसका साइज भी वही है जो आपने वहाँ देखा। ये सेकंड वॉशरूम, इस बेडरूम के साथ एक अटैच वॉशरूम है, ये आप देख सकते हो। तो इसमें भी आपको सारी फिटिंग जो है वो आपको जैगुआर की मिलेगी। टाइल्स ऊपर तक है, एग्जॉस्ट फैन की भी जगह हमने ऊपर दे रखी है। इवन गीज़र का कनेक्शंस के लिए भी हमने सारा प्रोविज़न छोड़ा हुआ, वो लगे हुए हैं। और ये सामने आपका स्टोरेज आ जाता है, ये आपकी अलमारी आ गई। अगेन मैं फिर से बताना चाहूँगा कि इस अलमारी के लिए आपको जगह मिलेगी, आपने अलमारी खुद बनानी है। उसके बाद थर्ड हमारे पीछे बालकोनी है। इस बालकोनी का एक्सेस वो दोनों साइड से है।
ये आपकी बालकोनी आ जाती है। यहाँ पे भी क्या है कि हम पैक्ड नहीं है, मतलब दोनों फ्लैट के बीच में डिस्टेंस है। आप देखो लाइट प्रॉपर आ रही है इसके अंदर, ऊपर से ये ओपन है तो कुछ ऐसा नहीं है कि कोई प्रॉब्लम आएगी, बट हाँ आपको जो लाइट है वो प्रॉपर रहेगी इसके अंदर। तो ये आपका सेकंड बालकोनी है, यहाँ पे आप अपना वॉशिंग एरिया बना सकते हो। सो ये था हमारा 2 BHK flat, 2 bedroom, 2 washroom, drawing dining, kitchen के साथ विद 3 बालकोनीज। इसका अब मैं आपको फाइनल बताता हूँ। जो हमारा ये फ्लैट का एरिया है ये बेसिकली ज़ीरकपुर में पड़ता है। Location high ground, air force road जो है वहाँ उस लोकेशंस पे है। इस प्रोजेक्ट में टोटल 384 फ्लैट्स हैं, जिसमें कि S+3 का कॉन्सेप्ट है। पार्किंग आपको स्टिल्ट में मिलेगी, बाकी फर्स्ट सेकंड से 3 फ्लोर है, बट इसमें लिफ्ट नहीं है, इस प्रोजेक्ट में लिफ्ट नहीं है, तो ये चीज़ होगी। थर्ड मैंने आपको बताना था, इस फ्लैट का जो साइज़ है वो बेसिकली 1175 स्क्वायर फीट यानी 1175 स्क्वायर फीट का ये फ्लैट है, जिसके अंदर 2 बेडरूम, 2 वॉशरूम और आपका ये किचन है। अगर हम इसकी पोजीशन की बात करें तो ये आपको 6 महीने के टाइम में मिल जाएगा। थर्ड हम बात करते हैं सीवरेज की, तो यहाँ पे आपका ये गेटेड सोसाइटी रहेगी। सीवरेज के लिए हमने STP plant अपना यहाँ पे है प्रोजेक्ट के अंदर, तो आपको सीवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से कोई दिक्कत नहीं आएगी। सेकंड हम आते हैं वाटर, पानी के ऊपर। पानी की सप्लाई जो रहेगी वो इंटरनल रहेगी, हमने अपना प्रोविजंस किया हुआ है, तो आपको 24/7 यहाँ पानी की सप्लाई रहेगी। थर्ड जो आता है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी आपकी जो रहेगी वो पंजाब बोर्ड, बिजली बोर्ड है, उनसे आपकी इलेक्ट्रिसिटी आपको यहाँ मिलेगी। सो चौथा कि इस सोसाइटी के अंदर हम क्लब हाउस भी लेके आ रहे हैं। सो आपको सारे जो मॉडर्न एमिनिटीज़ है तो वो आपको क्लब हाउस के अंदर मिल जाएगी। बैंक्वेट हॉल, जिम वगैरह सारा आपको पता ही है, आजकल क्लब हाउस में सारा कुछ होता ही है, तो वो भी इस सोसाइटी के अंदर आपको मिलेगा। प्लस जैसे आप गेट से बाहर निकलते हैं तो हमारा कम से कम भी आप लगा के चलो कि 500 से 600 मीटर का पूरा कमर्शियल है, जिसमें कि आने वाले टाइम में आपको हर एक ब्रांड, डोमिनोज, जो भी अच्छे ब्रांड्स हैं, फूड F&B के ब्रांड्स हैं या होटल्स हैं, वो आपके वहाँ पे आ जाएंगे। तो आने वाले टाइम में बहुत ही रौनकी इलाका रहेगा। अब एक क्वेश्चन ये आता है कि हम इस प्रोजेक्ट में फ्लैट क्यों लें। पहले मैंने आपको बताया कि ज़ीरकपुर लोकेशन है, बट ज़ीरकपुर में आपको पता है कि ट्रैफिक होता है, बट ये ट्रैफिक से बहुत दूर पीछे हट के सोसाइटी है। आप ये लगाएं कि जो पटियाला को जाता है, ज़ीरकपुर पटियाला हाईवे से हम 1.5 किलोमीटर अंदर बैठे हुए हैं, तो कोई शोर शराबा नहीं है। सेकंड, सिक्योरिटी गेटेड तो रहेगी, लेकिन ये हमारी लोकेशन जो है वो एयरफोर्स का जो कैंपस है, इंडियन एयरफोर्स का, उसके बहुत पास है। तो इंडियन एयरफोर्स की पुलिस भी सर्वेलेंस करती रहती है आसपास के एरिया की, तो सिक्योरिटी वहाँ पे ठीक रहेगी। तीसरा कि आपको जो पेमेंट प्लान है वो 6 मंथ का पेमेंट प्लान मिल जाता है, बुकिंग हम 25% से लेंगे। चौथा, बैंक लोन जो है अभी फ़िलहाल HDFC कर रहा है इस बैंक इसको फंड, तो आप HDFC से भी लोन ले सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपको सारी फैसिलिटी वन शॉप आप कह सकते हैं कि एक ही स्टेप में मिल जाती है, जहाँ पे आपको बैंकिंग, आपको जो डॉक्यूमेंटेशन रहेगा और आपको ये यूनिट या कोई भी प्रोजेक्ट Estate Drive से क्यों लेना चाहिए उसका मैं आपको रीज़न देता हूँ, क्योंकि we are RERA approved consultant. So हमारे पास सारे बैंक्स ऑन बोर्ड हैं, आपको लोन के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड, दो चीज़ें होती हैं जब आप प्रोजेक्ट्स में जाते हो, एक होता है प्री सेल। प्री सेल में क्या होता है कि जब आप फ्लैट ले रहे हो, एक होता है पोस्ट सेल्स। अगर दोनों का हम कंपैरिजन करें, 20% आपकी प्री सेल होती है, 80% पोस्ट सेल होती है। तो Estate Drive के थ्रू जो Estate Drive रहेगी उसका जो टीम ऑफ एक्सपर्ट रहेगी वो आपकी एज ए आप कह सकते हो कि आपके बिहाफ पे वो बिल्डर से सारे इंटरेक्शंस करते हैं, तो आपको पोस्ट सेल हमारे एंड पे कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो I hope कि आपको हमारा ये 2 BHK flat है ये पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ आप लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, सो that कि आपको हमारे जो लेटेस्ट वीडियोज़ आ रहे हैं उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट में, तब तक के लिए have a great day, take care, bye bye, जय हिंद।